Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइनर स्लीव्स आप सभी के साथ शेयर करेंगे। तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने डबल फोल्ड करते हुए इस फैब्रिक को ले ली है। तो इसका लंबाई मेजरमेंट करेंगे। इसका लंबाई है सत्रह इंच और इसको चौड़ाई है एट पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ से हमें थ्री पॉइंट में एक निशान लगाना है। निशान लगाने के बाद कुछ इस तरीके से ट्रायंगल शेप देते हुए इसे मार्क कर लेनी है। अब नीचे के ओर से मेजरमेंट करेंगे। नीचे के ओर से सेवन पॉइंट पे एक निशान लगाएंगे और यहाँ से इसे कटिंग कर लेते हैं। कटिंग करने के बाद यहाँ पर छोटा सा कट लगाएंगे। मिडिल पॉइंट पे भी छोटा सा कट लगानी है। अब कुछ इस तरीके से स्लीव्स को खोल लेंगे और मिडिल से इस प्लेटेस को लगाना स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, जहाँ तक हमारा छोटा सा कट लगी हुई है वहाँ तक ही इस प्लेटेस को डाल लेनी है। तो चलिए फटाफट से प्लेटेस को लगाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जहाँ तक हमारा छोटा सा कट लगी हुई है वहाँ तक ही इस प्लेटेस को लगाएंगे और हमारा शायद एक ही यहाँ पर प्लेटेस लगेंगे। तो कुछ इस तरीके से प्लेटेस लगाने के बाद यहाँ पर स्टिचिंग कर लेंगे। एक साइड हमारा स्टिचिंग हो चुकी है। अब सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए दूसरे साइड भी चलिए फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं। तो देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से प्लेटेस को हम लगाते जाएंगे और यहाँ पर इन साइड में भी जहाँ तक हमारा कट लगी हुई है वहाँ तक इस प्लेटेस को डाल लेंगे। तो देख ही सकते हैं दोनों साइड को जो प्लेटेस है वो यहाँ पर लग चुकी है। अब दोनों ही साइड पकड़ते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। नीचे के ओर कम्प्लीटली स्टिचिंग हो चुकी है। अब ऊपर के साइड इसको अच्छी तरीके से प्रेस करते हुए स्टिचिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं कुछ इस तरीके से सेट करेंगे पहले, उसके बाद यहाँ पर इसको स्टिचिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं दोनों साइड जो है हमारा लगभग कंप्लीट हो चुकी है। तो कुछ इस तरीके से ऊपर के साइड को जो प्लेटेस है उसे भी कंप्लीट तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ऊपर वाला जो पार्ट है वो हमारा यहाँ पर तैयार हो चुकी है। अब इस बॉर्डर को तैयार करेंगे। बॉर्डर को तैयार करने के लिए इसके लंबाई है पंद्रह इंच, इसको चौड़ाई है फाइव पॉइंट फाइव इंच। अब कुछ इस तरीके से इस लाइनिंग फैब्रिक हम ऊपर पे साइड में रखेंगे और यहाँ पर थोड़ी सी मार्जिन छोड़ेंगे लगभग हाफ इंच के तरह और इसको स्टिचिंग कर लेनी है। तो चलिए फटाफट से इसे स्टिचिंग कर लेते हैं।
तो एक साइड हमारा स्टिचिंग हो चुकी है, अब दूसरे साइड में भी सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं दोनों साइड को स्टिचिंग का काम वो कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पर इसको दूसरे साइड पलट लेंगे कुछ इस तरीके से। पलटने के बाद हमारा जो बॉर्डर का दोनों साइड था वो अंदर के साइड फोल्ड हो चुकी है। तो चलिए फटाफट से इसको अच्छी तरीके से फिक्स्ड कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से प्रेस करना। जब भी हम नए नए वीडियोस अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आप सभी को। तो चलिए फटाफट से ये जो बॉर्डर है, बॉर्डर को चारों साइड में स्टिचिंग का काम कंप्लीट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं यहाँ पर जो हमारा बॉर्डर है वो लगभग कंप्लीट यहाँ पर तैयार हो चुकी है। अब हमारा जो बॉर्डर वाला पार्ट है और ऊपर वाला पार्ट है दोनों ही यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। अब इसमें हम डिज़ाइन बनाएंगे। डिज़ाइन बनाने के लिए कुछ इस तरीके से प्लेन फैब्रिक ली है। प्लेन फैब्रिक के लंबाई है पंद्रह चौदह पॉइंट फाइव इंच और इसको चौड़ाई है फोर पॉइंट फाइव इंच। अब कुछ इस तरीके से इसको रखेंगे डबल फोल्ड करते हुए और यहाँ पर इसको स्टिचिंग कर लेनी है। तो यहाँ पर थोड़ी सी मार्जिन छोड़ेंगे और इसको स्टिचिंग कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से इसको स्टिचिंग करने के बाद यहाँ पर दूसरी साइड पलट देनी है। अब पलटने के बाद कुछ इस तरीके से इसमें फिर से हम एक अच्छे तरीके से फिनिशिंग के साथ स्टिचिंग करेंगे। तो कुछ इस तरीके से स्टिचिंग करना है। इस तरीके से अगर आप स्टिचिंग करते हैं तो आपको जो बॉर्डर है वो टू कलर में लगेंगे। तो इसीलिए हमने यहाँ पर टू कलर में दिखने के लिए और इसके एक खूब यूनिक, खूबसूरत यूनिक लुक देने के लिए टू कलर के फैब्रिक जो है वो हमने यहाँ पर यूज़ किए हैं। अगर आप भी चाहते हैं बॉर्डर के नीचे कलर दूसरे कलर में कोई भी डिज़ाइन तो आप कुछ इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं। तो देख ही सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर जो बॉर्डर है वो भी तैयार हो चुकी है। अब दोनों ही पार्ट जोड़ते हुए जोड़ के इसको फिर से हम स्टिचिंग करेंगे। तो हमारा जो बॉर्डर वाला पार्ट है वो हमने ऊपर के साइड रखे हैं और नीचे के साइड हमारा ऊपर वाला पार्ट है। तो कुछ इस तरीके से दोनों पार्ट को जोड़ लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स दोनों साइड जुड़ चुकी है। अब जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है, एक्स्ट्रा धागा है, उसे हम कटिंग कर लेते हैं। कटिंग करने के बाद यहाँ पर हम लेस अटैच करेंगे। तो कुछ इस तरीके से आप प्लेन लेस ले सकते हैं। तो हमें कहाँ तक लेस अटैच करना है वहाँ तक ही हम इस निशान लगा लेते हैं। फाइव से साढ़े फाइव इंच के निशान में इसको मार्क कर लेनी है। तो अब दोनों साइड ही हमें सेम प्रोसेस से मार्क कर लेंगे, जबकि बनने के बाद ये छोटा बड़ा ना हो इसीलिए। तो कुछ इस तरीके से हमने plain fabric plain lace use कर रही हूँ। तो यहाँ पर थोड़ी सी लगभग वन इंच के तरह हाफ़ वन इंच के तरह अंदर अंदर के साइड रहने देते हैं और उसके बाद इस लेस को लगाना स्टार्ट करेंगे। तो कुछ इस तरीके से इस लेस को लगाते जाएंगे। तो फ्रेंड्स इन साइड में भी जहाँ तक थोड़ी सी मार्जिन छोड़ी हुई है वहाँ तक ही इसको रखना है। तो देख ही सकते हैं यहाँ पर जो एक साइड का लेस है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब दूसरे साइड में भी आप चाहो तो ले, लेस अटैच कर सकते हो। तो हमने यहाँ पर अब ऊपर पे इस लेस को अटैच करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो के एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए इस डिज़ाइन को कंप्लीट करना आप सभी को बताते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स दोनों साइड जो है हमारा वो कंप्लीट तैयार हो चुकी है। अभी इसमें हम डिज़ाइन क्रिएट करेंगे। डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए हमने ज़्यादा कुछ यहाँ पर इस्तेमाल नहीं किए हैं। तो देख ही सकते हैं आप बनने के बाद कितना सुंदर सा लग रही है डिज़ाइन। तो चलिए फटाफट से इसे भी कंप्लीट कर लेते हैं। अब इनके बारी हमने मिडिल में कोई भी लेस नहीं लगा रही थी, तो इसीलिए हमने इस लेस को मिडिल में लगाना चाहते हैं। तो देख ही सकते हैं फ्रेंड्स हमारा तीनों पार्ट जो है मिडिल और नीचे और ऊपर तीनों पार्ट्स में अच्छे तरीके से इस लेस को लगा दी है। अब इसमें और भी डिज़ाइन डालेंगे। डिज़ाइन डालने के लिए कुछ इस तरीके से आप सभी को दिखाते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो के एक लाइक जरूर करना। Thanks for watching my.